नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। awesome collecttives में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों दोस्तों आशा करती हूँ कि प्रभु की कृपा से आप लोग ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने जीवन में प्रगति प्राप्त करते रहिए। दोस्तों, आज हम फिर एक बहुत ही नए रोचक विषय के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं कि चैत्र नवरात्र कब से शुरू होने वाली है और आपको चैत्र नवरात्र में क्या करना चाहिए। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें ताकि इस तरह की रोचक जानकारियां आपको समय से मिलती रहेंगी। दोस्तों, आप सभी तो ये जानते ही होंगे कि नवरात्रों में दुर्गा माँ को प्रसन्न करने के लिए देवी के नौ रूपों की पूजा उपासना की जाती है ताकि माँ की कृपा आप पर बनी रहे। दोस्तों, नवरात्रि में भक्त मनवांछित फल की प्राप्ति के लिए नौ दिनों का उपवास भी रखते हैं। दोस्तों, अंतिम दिन नवमी के दिन नौ कन्याओं का पूजन किया जाता है, जिन्हें माँ दुर्गा के नौ रूप के समान माना जाता है। श्रद्धा के साथ इन नौ कन्याओं को भोजन किया जाता है और दान दिया जाता है। दोस्तों, इस बार चैत्र नवरात्र दो अप्रैल को शुरू होने जा रहा है और शनिवार के दिन से शुरू हो रही है चैत्र नवरात्रि, जो कि ग्यारह अप्रैल को समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, मान्यता ये भी है कि नवरात्रों में देवी दुर्गा का पाठ करने से आपको मनवांछित फल की प्राप्ति भी होती है और नवरात्र में उपवास रखने से आपको मनवांछित फल मिलता है। इसलिए आप पूरी सच्ची श्रद्धा और निष्ठा के साथ इन नवरात्रों में उपवास रखें और माँ का आशीर्वाद प्राप्त करें। दोस्तों, मान्यता यह भी है कि देवी दुर्गा हर बार नए वाहन से आती हैं और विदाई के वक्त भी उनका वाहन होता है। माता के हर वाहन का एक बहुत ही अलग महत्व है। दोस्तों, इस चैत्र नवरात्र माँ घोड़े पर सवार होकर आएंगी। तो दोस्तों, आज आपने जाना कि चैत्र नवरात्र किस दिन से शुरू हो रहा है। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि इस तरह की रोचक जानकारियां आपको समय से मिलती रहेंगी। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।